वो एबी डिविलियर से भी ज़्यादा खतरनाक है वो मिश्टर 360 से भी ज़्यादा बिध्वनसक है वो वार्नर और गेल से भी ज़्यादा गेंदबाजों की पिटाई करता है उसके आगे हर रिकार्ड बौना साबित हो जाता है वो नेपाल का शाहिद आफ्रीदी है जो मंगोलिया के खिलाब T20 मुकाबले में कुसल मल्ला की खेली गई विध्वनसक और इतिहासिक पारी के बाद लोग कुछ इसी तरह से कुसल मल्ला को याद कर रहे हैं नेपाल का 19 साल का एक युवा क्रिकेट संसनी आज पूरी दुनिया में चर्चित हो गया आज T20 में कुसल मल्ला ने ऐसा इतिहास रचा कि हर कोई हत्प्रब है कुसल मल्ला की हैरत अंगेज बल्लेबाजी ने मंगोलिया की गेंदबाजों के तो परखचे उडा ही दिये क्रिकेट की बिरादरी में भी अभी नया नया जन्म लेने वाला मंगोलिया अब भबिस में कभी क्रिकेट खेलने के बारे में सोचेगा ही नहीं मंगोलिया का केवल एक ही खिलाडी नहीं बलकि पूरी टीम अप क्रिकेट से तौबा कर लेगी कुसल मल्ला ने जिस तरह की बिध्वन सक्पारी खेलते हुए महेच 34 गेंदों में सोरन बना कर पुराने सारे रिकार ध्वस्त कर दिये वो नेपाल की अब तक की सबसे बिध्वन सक्पारीयों में से एक थी नेपाल के बल्लेबाज कुसल मल्ला ने मंगोलिया के खिलाब मैच में गेंदबाजों की मार मार कर धागे खोल दिये बाएहात के बल्लेबाज ने 34 गेंदों में शतक जड़कर संसनी मचा दी इस से पहले T20 इंटरनेशनल में सबसे तेज सतक जड़ने का रिकार्ड साउथ अफरीका के आक्रामक बल्लेबाच डेविड मिलर के नाम था मिलर ने बंगलादेश के खिलाप मैच में 35 गेंदों में ये कारनामा किया था उसके बाद यही कारनामा रोहित सर्मा ने भी 35 गेंदों में ही सतक जड़ कर किया कुसल मल्ला आज पूरी क्रिकेट बिरादरी में किसी पहचान का मोहताज नहीं रहा महज 19 साल का ये युवा चार साल पहले जिंबाब्बे की खिलाप अपना पहला T20 मुकाबला डेब्यू किया था तो वंडे में अमेरिका की खिलाप 2020 में डेब्यू किया यानि महज 4 साल के अंतराल में कुसल मल्ला ने अपना कद इतना बड़ा कर लिया कि लोग आज उसकी तुलना, सनद जैसूरिया, ब्रायन लारा और शाइदा अपरीदी से कर रहे हैं नेपाल की वंडे क्रिकेट में वो अब तक का सबसे भरोसेमंद और आक्रामक क्रिकेटर के तौर पर पहचान बना चुका है एक दिवसी मुकाबले में गुसल मला ने सबसे कम उमर में अर्दसतक जड़ने का कीरतमान भी बनाया है गुसल मला ने टी-20 क्रिकेट में भले ही ये कारनामा ऐसी तीम के खिलाब किया हो जिसकी क्रिकेट की दुनिया में कोई नाम ना हो, कोई पहचान ना हो लेकिन रिकार्ड तो रिकार्ड होता है इतिहास के पन्नों में आज कुसल मला टी-20 के सबसे तेज सतक्वीर के तौर पर खुद का नाम जरूर दरज करवा चुके है अब चीन में आंगे के जो भी मुकाबले खेले जाएंगे उसमें कुसल मला की दहसत चरूर कायम रहेगी इतना ही नहीं नेपाल टीम का आज का ये परफॉर्मेंस नेपाल को हविस्च में क्रिकेट की दुनिया का सर्ताज बनाने की दिसा में मील का पक्थर साबित हो आस्तितनी उच के लिए ब्यूरो रिपूर्ट